अलो मैं डॉक्टर राओ आज के वीडियो में हम बताएंगे कि किस तरह से एक पैशन को बिना सर्जरी के एरेक्राइल डिस्फंक्शन के जिसको इतनी सीवेर एडिय थी मॉडरेट से सीवे के बीच में ही कहीं थी उसको हमने सिर्फ पी शोट से ठीक कर दिया पैशन कितना ज़्यदा खुश है और पैशन ने हमें क्या रिव्यू दिया है तो आप इस वीडियो को चैनल को इसको वीडियो को अन तक ज़रूर देखें सुनिल हम आपके 6 सेशन पी-शोट के कर चुके हैं आपको कितना फैदा हुआ है लग बग हमें करते हुए डेट दू साल में हमने छे सेशन की हैं डेट साल तो होई गया है तो आपको क्या फरक महसूस हुआ काफी फरक है तो तनाओ में बहुत फरक है और काफी टैमिंग गहनटा तो आप दूसरों को रेकमेंड करते हैं कि हमरे पास आते हैं कि एक सेशन लेते हैं उसके बाद चले जाते हैं वह उनकी गलत फैमी है उन्हें आना चाहिए पूरा इंलाज करा चाहिए आपको लगा क्यूकि एक सेशन आपने लिया लेकिन आप र दो तीन महीन में आते हैं और यह चाहद छे सेशन आप पूरे कर चुके हैं जह से भी जादा शायद यह सात्मा सेशन है काफी फरक है मुझे बहुत जादा बहुत जादा पर बीच में तो आपको ऐसा लगने लगा था कि आप इंप्लांट करा लो आपने मुझसे बात भी की थी लेकिन आप इ को एक्टाइल डिसफंक्शन है तो हम उसको रिकमेंड करते हैं उसकी कंडिशन पे कि वह तीन से छे सेशन ले अगर मॉडरेट है तो उसक्स सेशन अट लेने चाहिए और उसके बाद भी हर साल आपको इस सेशन को एक जिसको कहते हैं मैंटेनेंस डोज पी शॉट की लेनी चाहिए बहुत से पेशन जो हमारे पास आते हैं वो एक या दो सेशन लेके उसको बंद कर देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि इसमें कोई जादू हो देखिए जब भी एरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है धीरे धीरे वो कमजोरी बढ़ती चली जाती है तो पी शॉट क् पे अपने सेशन लेते रहेंगे तो डेफिनेटली आपको फायदा होगा इसमें सबसे इंपॉर्टन्ट है पेशन्ट की कमिट्मेंट विल पावर की वो इतने सेशन ले पाए बात इसमें ये नहीं होती कि एक सेशन से क्या होगा एक सेशन से इमिजेटली ये नहीं है कि तो फर्क होगा लेकिन वह फर्क बहुत दिन तक नहीं रहे पाएगा तो यह चैंजिस थोड़ें सिर्फ पप साथ किरेशन के-बहुत की अगी और उसनोग को बीडियो को देख करे थे जा है तो आप भी टार जब सर्फि— सेशन्स लेते रहेंके तो धीरे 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 पैनिसमे इंप्रूमेंट होती रहेगी पैनिसमे नई ब्रड वेसल बनती रहेगी साथ में शॉक्वेब थेरपी भी कमबाइन कर सकते हैं दोनों का एक दूसरे को उपर बढ़ जाता है, सूपर एफेक्ट हो जाता है, और फिर उसके बाद, जैसे आपने किया, तो फिर बहुत से लोगों के मन में प्रशन होता है, कि इसका एफेक्ट कब तर रहेगा, इसका एफेक्ट लाइफ टाइम रहता है, लेकिन हाँ ये हो सकता है, कि आपको बीच में साल में एक बार कोई मेंटेनेंस डोस लेनी पड़े, तो जो लोग इंप्लांट नहीं कराना चाहते हैं, और मॉडरेट एडी तक हैं, या इंप्लांट से बिल्कुल ही बचना चाहते हैं, वो पीशोट जरूर ट्राइ करें, इसके मल्टिपल सेशन्स ट्र यह जो पेशन्ट हमने किया था, इसमें हमने पेशन्ट को छे पी शोट्स दिये, और 6 पी शोट्स दिने के बाद पेशन्ट ने पहली बार, आम तोर पेशन्ट अपना फेस दिखाना पसंद नहीं करता, उन्होंने कहा कि मैं ओपन लिए बताऊंगा कि मुझे क्या फाइद उसके शादी अभी हुई थी तो उसको बच्चा भी करना था तो हम उसी के लिए वो ट्राइ कर रहा था तो आप देखिए अगर आपको भी प्रॉलम है तो आप आके हमसे पीशोड ले सकते हैं नमबर दिये गए हैं आप वर्टसेप कर सकते हैं कॉल कर सकते हैं चैनल को सब्स करें लाइक करें वीडियो को शेयर करें